नमस्कार दोस्तों, इंस्रेंस टेक्निकल पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है। आज हम चर्चा करने वाले हैं LIC के मनी बैक प्लान के बारे में जिसका टेबल नंबर है 920। LIC ने इसे 1st February 2020 को मार्केट में लाया है या एक 20 साल की non-linked with profit limited premium payment plan है या एक 20 years का प्लान है अर्थाथ इसका policy period 20 वर्ष का है या एक limited premium payment की policy है इस policy के अंतरगत आपको सिर्फ 15 वर्ष तक premium का भुगतान करना है या एक non-linked plan है अर्थाथ या share market से जुड़ा हुआ नहीं है या एक with profit plan है अर्थाथ LIC अपने financial performance के अनुसार profit को wasted simple revisionary bonus और final additional bonus के रूप में बीमा धारक के साथ share करेगी अब बात करते हैं इस policy को लेने के लिए आवर्षक माप दंड के बारे में इस policy को लेने के लिए minimum AZ entry है 13 वर्ष इस policy को लेने के लिए उम्र कम से कम 13 वर्ष जरूर होना चाहिए maximum AZ entry है 50 वर्ष अर्थाथ 50 वर्ष से अधिक उम्रवाले ब्यक्ति को यह policy नहीं दी जा सकती maximum AZ maturity 70 वर्ष है policy टर्म 20 वर्ष है और premium payment टर्म 15 वर्ष है maximum Sum Assured maximum Sum Assured की कोई limit नहीं है लेकिन यह policy लेने वाले की income पर निर्वर करता है riders riders का मतलब होता है policy benefit के अलावा अतिरिक benefit और इन riders को लेने के लिए अतिरिक premium का भुगतान करना होता है इस policy के अंतरगत चार riders उपलब्द हैं पहला है accidental death and disability benefit rider दूसरा है accident benefit rider तिसरा है new term assurance rider चोथा है new critical illness benefit rider अब बात करते हैं policy के other features के बारे में grace period grace period का मतलब होता है premium को pay करने के लिए अतिरिक समय इस grace period के दोरान भी पूरी coverage बनी रहती है और इस दोरान यदि claim आता है तो LIC उसका भुगतान करती है grace period इस बात पर निर्भर करता है कि premium payment का आपने कौन सा mode अपने लिए चुना है यदि बीमा धारक ने yearly या half yearly या quarterly premium payment mode चुना है तो उन्हें अतिरिक समय 30 दिनों का मिलता है यदि बीमा धारक ने मंधली premium payment mode का चुनाओ किया है तो उन्हे grace period 15 दिनों का मिलता है revival of policy, revival का मतलब होता है बंद policy को खिर से चालू करना यदि आपने कुछ वर्सों तक policy के premium का भुगतान किया और उसके बाद premium का भुगतान करना बंद कर दिया और आपकी policy बंद हो गई तो आप इस बंद policy को 5 वर्स के अंदर कभी भी बकाय प्रीमियम का भुगतान interest के साथ करके चालू कर सकते हैं फेड़ वैलू या इस policy की बहुत ही अच्छी benefit है जिसके अंतरगत यदि बीमा धारक ने कम से कम 2 वर्स या उससे अधिक अधिक प्रीमियम का भुगतान किया हो उसके बाद किसी भी कारणवश प्रीमियम का भुगतान करना बंद कर दिया हो तो भी इस policy की कभरिज खत्म नहीं होती बलकि policy के लाग घटे वेश्वमिशोड के साथ जारी रहती है दोस्तों पेड़ वेलू की जानकारी बहुत ही जरूरी है यदि आप policy का प्रीमियम नहीं भर पा रहे हैं और इसे बंद करने की सोच रहे हैं या आप LIC का अभी करता है और आपका कोई customer अपनी policy को बंद करने की सोच रहे है तो उसे पेड़ वेलू के बारे में जरूर बत के भुकतान करने के बाद बिमाधारक इस policy को surrender कर सकते हैं यहाँ आपको बता दूं कि यदि बिमाधारक policy को surrender करते हैं तो उन्हें हमेशा नुकसान होता है इसलिए policy को लेते समय सोच समझ कर उतने ही समय शोड की policy लें जिसका प्रीमियम भरने में आपको दिक्कत ना हो और आपको policy surrender करने के आउ सकता ना पड़े यदि फिर भी policy surrender करने के आउ सकता पड़ती है तो पहले इसके पेड़ा value की जनकारी जरूर ले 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 लोन facility इस policy के अंतरगत लोन की सुविधा उपलब्ध है जो की policy के अंतरगत दो वर्च के प्रीमियम का भुगतान करने के बाद मिलती है लोन का amount इस बात पर निर्वर करता है कि policy कितने साल चली है और उसका surrender value क्या है enforce policy के लिए loan surrender value का 90% मिलता है और trader value policy के लिए loan surrender value का 80% मिलता है Tax benefit इस policy के अंतरगत जो प्रीमियम का भुगतान होता है वह income tax के section ATC के अंतरगत exempted है और भीमा धारक को जो maturity का भुगतान होता है या death के case में nominee को जो death benefit का भुगतान होता है वह income tax के section 10-10-D के अंतरगत completely tax free होता है आईए इस policy को उधारन के साथ समझते हैं मिस्टर कीनू जिनकी उम्र 25 वर्षे money back table number 920 की policy लेते हैं policy का समेशोड उन्होंने 5 लाख रुपे लिया है इस policy का term 20 वर्ष का होगा और मिस्टर कीनू को 15 वर्ष तक premium का भुगतान करना होगा यदि मिस्टर कीनू yearly premium payment mode का चुनाव करते हैं तो उनका yearly premium 37,722 रुपे होगा इसी परकार half yearly quarterly और मन्थली premium कुछ इस परकार होगा सिर्फ पहले वर्ष का premium इससे थोड़ा ज्यादा होगा इस परकार मिस्टर कीनू annual basis पर पूरे policy period के दोरान total 5,66,660 रुपे premium के रुप में भरेंगे यदि accidental date and disability rider भी साथ में लेते हैं तो annual premium 38,336 रुपे होगा और साथ में term rider भी लेते हैं तो annual premium 49,442 रुपे होगा अब देखते हैं इस policy के अंतरगत benefit का भुगतान किस परकार होगा जब policy के 5 वर्ष पूरे होंगे तो पहले money back के रुप में उन्हें sum में शोड़ का 20 परतिसत अर्थात 1 लाख रुपे मिलेंगे जब policy के 10 वर्ष पूरे होंगे तो दूसरे money back के रुप में sum में शोड़ का 20 परतिसत अर्थात 1 लाख रुपे मिलेंगे जब policy के पंदर वर्ष पूरे होंगे तो तीसरे मनी बैक के रूप में उन्हें स्रम्मेशोड का 20% अर्थात 1,00,000,000 रुपे मिलेंगे और जब policy के 20 वर्ष पूरे हो जाएंगे तो इस policy की maturity हो जाएगी और Mr. Kino को maturity का भुगतान कुछ इस परकार होगा सबसे पहले policy का बचा हुआ स्रम्मेशोड का 40% अर्थात 2,00,000 रुपे वेस्टेट सिंपल रिविजनरी बोनस 3,90,000 रुपे और फाइनल एडिसनल बोनस 20,000 रुपे तोटल 6,10,000 रुपे यहां जो मैंने maturity calculate की है वह LIC द्वारा declare किये गए बर्तमान policy के bonus rate के अधार पर है अथा आपकी maturity इससे अलग हो सकती है policy लेने के बाद यदि Mr. Kino के साथ कुछ अन्होनी होती है और वो अपने परिवार के बीच नहीं रहते तो नौमिनी को death benefit का भुगतान होता है policy लेने के दिन से लेकर policy period के बीच में कभी भी Mr. Kino के साथ अन्होनी होती है तो policy के sum insert का 125 परतिसत मिलेगा मतलब 5 लाग का 125 परतिसत अर्थाथ 6 लाग 25 जार रुपय है वह जरूर मिलेगा और साथ में wasted simple revisionary bonus भी इसका amount इस बात पर निर्फर करेगा कि policy कितने समय तक चली है policy जितने ज़्यादा समय तक चलेगी bonus का amount उतना ही ज्यादा होगा यदि Mr. Kinu के साथ अन्होनी policy लेने के 15 वर्ष के बाद होती है तो nominee को final additional bonus भी मिलेगा यदि term rider भी साथ में लिया है तो अतरिक 5 लाग रुपय का भुगतान होगा और साथ में यदि accidental death और disability benefit rider लिया है और अन्होनी accidental होती है तो अतरिक 5 लाग रुपय का भुगतान होगा मतलब यदि policy term rider और accidental death and disability benefit rider दोनों के साथ लिया है तो accidental death के case में total 16,25,000 रुपय और साथ में bonus का भुगतान होगा तो यहां थी इस policy की जनकारी यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को like करके मुझे प्रोत्साहिच जरूर करें यदि आप इस policy के detail को पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरी website insurance-technical.com को visit कर सकते हैं मैंने website के link इस वीडियो के description में दे दी है और सबसे महत पूर्ण यदि आपने इस channel को अभी तक subscribe नहीं किया है तो कर लें और जूड़ या हमारे साथ insurance professional से insurance की जानकारी के लिए और साथ में bell icon को भी click कर दें और all select कर लें ताकि जब भी मैं new video upload करूँ वह सबसे पहले आप तक पहुँच जाए और अंत में अपना किम्ती समय निकाल कर इस video को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद